Hello friend, this is Uday, welcome to English by Uday sir YouTube channel, आपका अपना चैनल गाइस। और इसके पहले, अ, कई एमसीक्यूज हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। आज की सीरीज में कुछ और भी एमसीक्यूज मैं लेके आया हूँ पूरे कॉन्सेप्ट के साथ गाइस। और पढ़ते जाइए और इधर उधर बिल्कुल परेशान मत होइए कि सर ये कैसे तैयार होगा, वो कैसे तैयार होगा, कुछ नहीं। सीधी सीधी चीज़ें हैं, चाहे लिटरेचर हो चाहे ग्रामर हो, सीधे सीधे पढ़ लीजिए, सीधे सीधे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें अंग्रेजी में है नहीं, राइट। अगर आपको लग रहा है इंग्लिश बहुत टफ है कि sir literature, literary term, figure of speeches या, अ, ग्रामर कैसे तैयार होगी, तो आप बिल्कुल परेशान मत, मत हो और आप देखते रहें, आप लोग ईजिली आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो चलिए आज का देखते हैं। आज का जो, अ, क्वेश्चन, अ, फर्स्ट क्वेश्चन है वो कौन सा है? The patient is comparatively better, the patient is comparatively better today and I hope that he will recover soon, said the doctor. किस पार्ट में एरर है तो मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ। या तो यहाँ पर आपको कंपैरेटिवली को हटाना पड़ेगा, या तो कंपैरेटिवली को हटाना पड़ेगा, या बेटर को आपको गुड में बदलना पड़ेगा। किसमें बदलना पड़ेगा? या तो बेटर को गुड में बदलना पड़ेगा। फिर से सुन लीजिए, या तो कंपैरेटिवली को हटाना पड़ेगा या फिर बेटर को गुड में बदलना पड़ेगा, क्योंकि कंपैरेटिवली का मतलब ही होता है तुलनात्मक रूप से, राइट। तो या तो बेटर हो या कंपैरेटिवली गुड का यूज हो, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। तो पार्ट इसमें देखा जाए अगर कायदे से किस पार्ट में एरर है, तो इसमें पहले ही पार्ट में एरर है। फिर से मैं बता रहा हूँ, कंपैरेटिवली के साथ बेटर नहीं लगाना है, बेटर भी कंपैरिजन कर रहा हूँ, कंपैरेटिवली का अपनी, अपने आप में मतलब होता है, अ, कंपेयर करना तुलनात्मक रूप से। तो या तो कंपैरेटिवली गुड कर दीजिए, राइट, या तो केवल बेटर लिखा रहने दीजिए, राइट। तो याद रखिएगा कंपैरेटिवली हो गया, रिलेटिवली हो गया, इन सभी के बाद पॉजिटिव डिग्री आती है। क्या आती है? पॉजिटिव डिग्री। कंपैरेटिवली गुड होगा, कंपैरेटिवली बेटर नहीं होगा। तो ये छोटी-छोटी बातें आप सभी को ध्यान रखना है। तो कंपैरेटिवली और जो मैंने बताया रिलेटिवली, इन सभी के बाद हम पॉजिटिव डिग्री एडजेक्टिव का यूज़ करते हैं, ना कि कंपैरेटिव डिग्री के एडजेक्टिव का। तो पार्ट वन में ही एरर है। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन तो बहुत ज़्यादा आसान है। A cousin sister of the chairman said that she would like to succeed him when his term expired. तो देखिए सिस्टर का यूज़ नहीं होगा यहाँ पर, सिस्टर का यूज़ हम नहीं करेंगे। कजिन का मतलब ही होता है चचेरा भाई या चचेरी बहन, राइट। आप भाई की चर्चा कर रहे हो या बहन की, इस बात का, अ, कैसे पता लगता है? तो सब्जेक्ट से पता लग, लग जाएगा। जैसे मैंने कहा he is my cousin, तो ही से पता लग गया कि आप भाई की बात कर रहे हो। She is my cousin, she से पता लग गया कि आप सिस्टर की बात कर रहे हो, राइट। तो कजिन, अ, के साथ ब्रदर या सिस्टर हम नहीं लगाते हैं, ही या सी से उसको रिप्रेजेंट कर लेते हैं। पार्ट वन में एरर है। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं आज का, यस्टरडे। ओके, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्या लिखा हुआ है, yesterday in the night he came to dinner but ate very little because he was emotionally disturbed. तो यस्टरडे इन द नाइट के बदले आप यहाँ पर लास्ट नाइट कर लीजिए। क्या कर लीजिए? लास्ट नाइट का यूज होगा, क्योंकि हम यस्टरडे नाइट या यस्टरडे इन द नाइट का यूज नहीं करते हैं, लास्ट नाइट का यूज करते हैं है ना, लास्ट वीक का यूज़ करते हैं, लास्ट मंथ का यूज़ करते हैं, राइट। अगर आपको बोलना हो ही केम हियर तो आप बोलोगे last week, last month, last year, whatever you want to say, right. तो ये याद रखिएगा, in the last month, in the last year ऐसे बोलोगे तो ये एक तरह से गलत है। तो he came here last week, last month, last year आप बोल सकते हो, राइट। तो पार्ट वन में ही एरर है, किसमें एरर है, इसमें भी देखा जाए पार्ट वन में एरर है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही कम समय में आपका टाइम सेव करते हुए सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। This is the new book which my father bought it for you. अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, राइट। तो देखिए this is the new book which my father bought it लगाने की यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं है, इट यहाँ पर सुपरफ्लुअस है, राइट। इट की यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं, बॉट राइट ऑब्जेक्ट है विच, राइट। तो याद रखिए क्योंकि बॉट का जो ऑब्जेक्ट है विच है। जैसे this is the man whom I have invited, right. आप ये नहीं, आ, ये नहीं बोलोगे this is the man whom I have, I have invited him, तो हिम लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर आप देखिए ना, this is the new book which already लगा हुआ है, तो विच बुक की बात कर रहा है, तो इट लगाने की कोई नीड यहाँ पर नहीं है। ओके, आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। बहुत ही कम समय में छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट बहुत मज़ेदार होते जा रहे हैं, ठीक है। The thing what you like is not available here, the thing what you like is not available here. तो द थिंग को हटाना पड़ेगा यहाँ, या फिर व्हाट की जगह पर विच या दैट का यूज करना पड़ेगा, क्योंकि व्हाट जब रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में आता है ना, जब व्हाट रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में आता है तो मैं आपको बता दूँ तो इसका मतलब होता है द थिंग विच या द थिंग्स विच, राइट। तो व्हाट में एंटीसीडेंट छुपा हुआ है, यहाँ पर व्हाट में एंटीसीडेंट छुपा हुआ है और स्पष्ट रूप से किसी भी एंटीसीडेंट को रिफर नहीं करता। जैसे व्हाट यू लाइक मोस्ट या is the book, is this book, what you like most is this book, right. तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। तो भाई साहब द थिंग को यहाँ पर हटाना पड़ेगा क्योंकि व्हाट में एंटीसीडेंट आप देख सकते हैं, अच्छे से देख सकते हैं, छुपा रहता है, तो द थिंग लगाने की यहाँ पर कोई भी ज़रूरत नहीं है। या फिर आप व्हाट को हटाइए, इसकी जगह पर विच या दैट का यूज़ करिए। जैसे मैंने कहा what you like most is is this book, right, या आप बोलिए द थिंग विच या that you like most in this book. तो ये चीज़ें हैं। तो इसमें पार्ट ए में एरर है, किसमें एरर है, पार्ट ए में एरर है। Thank you very much.